Hello friends, welcome to my YouTube channel. मेरा नाम है धीरज भाटिया। दोस्तों, ये 3ds Max का एपिसोड नंबर थ्री और आज की वीडियो में हम बात करने वाले unit setup के बारे में। 3ds Max में unit setup का क्या यूज़ है, इसको कैसे यूज़ करना है, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, अब हम आ चुके हैं अपनी कंप्यूटर की स्क्रीन पर और अब हम बात करते हैं unit setup के बारे में। Unit setup आप 3ds Max में कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको एग्जांपल के लिए यहाँ एक बॉक्स ले लेता हूँ ताकि आपको समझ आ जाए। डब्लू प्रेस करेंगे तो आपका मूव टूल सिलेक्ट हो जाएगा, पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था। और यहाँ से जो है आप अपनी वैल्यूज़ को ज़ीरो कर देंगे, नीचे वाले एरो पे राइट क्लिक करके ये एकदम सेंटर में आ जाएगी हमारी शेप। ये भी मैं आपको पिछली वीडियो में बता चुका हूँ। ठीक है, अब unit setup के बारे में मैं आपको बता रहा था। सबसे पहले तो आप अपनी शेप को सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद आपको ये सेकंड वाला जो आइकन दिख रहा है इस पर आप क्लिक करेंगे तो इसके जो पैरामीटर्स आप देख रहे हैं, ये हमारा ये जो बॉक्स बनाया हमने, इसके पैरामीटर्स है ये। जैसे इसमें हमें दी हुई है लेंथ, विड्थ और हाइट। आप इसको कम ज़्यादा करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारी शेप की लेंथ, विड्थ और हाइट कम ज़्यादा हो रही है, कुछ इस तरह से। अभी मैं आपको बताता हूँ कि ये जो है हमारा मीटर में सिलेक्ट है हमारा unit setup. इसको हम फीट में चेंज कर सकते हैं, इंचेस में चेंज कर सकते हैं, बहुत सारी unit setup आपको मिल जाते हैं। उसके लिए आपने क्या करना है, सबसे पहले तो आपने कस्टमाइज में जाना है। कस्टमाइज में जाने के बाद आपको यह unit setup मिल जाएगा, इस पर आपने सिंपली क्लिक कर देना है। आपके पास ये विंडो खुल के आएगी unit setup की। इसमें सबसे पहले तो आपको डिस्प्ले यूनिट स्केल दिए हुए कि इसमें क्या क्या होता है। यहाँ पे हमारा जो डिफ़ॉल्ट है मैट्रिक सेलेक्ट हुआ पड़ा है। मैट्रिक में अगर आप देखें तो आपको एम एम मिल जाते हैं, सेंटीमीटर मिल जाता है, मीटर मिल जाता है, किलोमीटर्स मिल जाते हैं। तो ये सारे मैट्रिक्स में आप इसे चेंज कर सकते हैं और इसे यूज़ कर सकते हैं। जैसे मैं एग्जांपल के लिए इसे सेंटीमीटर में चेंज करके आपको दिखाता हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ एकदम ये सेंटीमीटर में आपकी चेंज हो चुकी है। इसमें और भी ऑप्शन आपको दिए हुए जैसा कि मैं आपको बताता हूँ। ये तो मैट्रिक था, मैट्रिक में आपको ये सारे ऑप्शंस मिलते हैं। उसके बाद हमारा आता है यूएस स्टैंडर्ड। यूएस स्टैंडर्ड में आपको ये आप देख सकते हैं कि ये इस तरह से आपको डिजिट शो करेगा, जैसे फीट, फ्रैक्शनल इंचेस, कि कितने फीट और कितने इंचेस में हमारी शेप है वो आपको दिखाएगा। जैसे एक बार मैं इसे सिलेक्ट करके ओके प्रेस करता हूँ, आप देख सकते हैं, आप देख सकते हैं ये फीट और इंचेस में चेंज हो चुका है। ठीक है, ठीक इसी तरह आपको इसमें अलग-अलग वैल्यूज़ मिल जाती है। फीट की जगह आप इंचेस सेलेक्ट करेंगे तो ये आपको इंचेस में दिखाएगा। इसमें भी आपको ऑप्शंस मिल जाते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं फ्रैक्शनल इंचेस चाहिए आपको या डेसिमल इंचेस चाहिए या आपको फीट फ्रैक्शनल इंचेस चाहिए। बहुत सारे ऑप्शंस आपको यहाँ मिल जाते हैं, ये आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं। ठीक है, जैसे मैं मैट्रिक में मीटर सेलेक्ट कर देता हूँ, ओके प्रेस मैं कर दूंगा इसमें। ठीक है, ये हमारी जो डिजिट है ये हमारी मीटर्स में चेंज हो चुकी है। गाइज इसमें मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहता हूँ कि आप किसी भी यूनिट को जो है दूसरी यूनिट में शिफ्ट कर सकते हैं। वो कैसे मैं आपको बताता हूँ। जैसे ये मीटर है, मैं चाहता हूँ कि ये फीट में ही कन्वर्ट हो जाए। जैसे मुझे एक फीट चाहिए यहाँ, तो एक फीट में कितने मीटर होते हैं वो अगर हमें देखना हो तो आप सिंपली गूगल में जाएंगे। जैसा कि हमारी यूनिट जो है वो मीटर में सिलेक्ट है, तो मैं ये यहाँ लिख दूंगा मीटर टू फीट। ये आप देख सकते हैं इसने, इसने हमें बता दिया कि एक मीटर में इतने फीट होते हैं। ठीक है, इस हिसाब से आप कर सकते हैं, लेकिन हमारे केस में उल्टा है। मैंने यहाँ फीट टू मीटर करना है, एक फीट में इतने मीटर होते हैं, तो मैं सिंपली इस डिजिट को कंट्रोल सी प्रेस करके कॉपी कर लूँगा। उसके बाद अपने 3ds Max में जाऊँगा, इसकी लेंथ में ये डिजिट पेस्ट कर दूंगा। अब आप देख सकते हैं ये जो हमारी लेंथ है वो एक फीट की हो चुकी है। मैं इसे जूम कर लेता हूँ। ये जो हमारी लेंथ है ऐसे ये हमारी वन फीट हो चुकी है। तो ये एक अल्टरनेट ऑप्शन है कि आप गूगल की हेल्प से इस यूनिट को भी चेंज कर सकते हैं। ज़्यादातर 3ds Max में ऐसे ही करते हैं कि गूगल से हेल्प ले लेते हैं। कई बार यूनिट, unit setup हम करना भूल जाते हैं या बाद में हमें चेंज करना हो, तो उससे अच्छा है कि हम गूगल से ही हेल्प लेके अपनी डिजिट को यहाँ डाल सकते हैं। तो ये था 3ds Max का unit setup. ठीक है, इसमें मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहता हूँ, जैसे कि ये आप ग्रिड देख रहे हैं, ये हमारी ग्रिड होती है, हर व्यू में आपको ग्रिड देखने को मिल जाती है। अगर आपको अपनी ग्रिड की स्पेसिंग जो है वो मैनेज करनी हो तो वो आप कैसे करेंगे वो मैं आपको बताने वाला हूँ। ठीक है, सबसे पहले तो आप कस्टमाइज में जाएंगे और unit setup में जाएंगे। इसको मैं फीट कर देता हूँ यहाँ, ओके प्रेस मैं कर दूंगा। ठीक है, अब आपको क्या करना है, आपको ये ऑप्शन दिख रहा होगा एंगल स्नैप टॉगल, इस पे आपने राइट क्लिक करना है, लेफ्ट क्लिक नहीं करना। उसके बाद आपके पास ये विंडो खुल जाएगी, ग्रिड एंड स्नैप सेटिंग। इसमें आपको होम ग्रिड पे जाना है। होम ग्रिड पे जाने के बाद फर्स्ट ऑप्शन आपको दिखेगा grid spacing. इस टाइम आपकी सिक्स इंचेस जो है grid spacing है, हमें इसे वन फीट करना है। मैं सिंपली वन यहाँ प्रेस कर दूंगा। अब आपकी ये वन फीट जो है grid spacing हो चुकी है। जैसा कि आप देख सकते हैं, मैं टॉप व्यू में आपको दिखाऊं, ये बिल्कुल सेम है। grid spacing आपकी वन फीट है और ये जो हमने साइज़ लिया था गूगल से वो भी वन फीट है। जैसे ही मैंने यहाँ से unit setup चेंज करा, यहाँ वन फीट ऑटोमेटिकली चेंज हो गया। होप करता हूँ आपको क्लियर हो गया होगा unit setup को कैसे यूज़ करना है। ये बहुत आसान चीज़ है, इसको आप अपने हिसाब से जो है मैनेज कर सकते हैं, नहीं तो आप गूगल की हेल्प लेके, जैसा कि मैंने आपको एक अल्टरनेट ऑप्शन बता दिया कि आप गूगल की हेल्प से अपने यूनिट को चेंज कर सकते हैं। होप करता हूँ आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। तो दोस्तों ये था 3ds Max का एपिसोड नंबर थ्री। इसमें मैंने आपको unit setup के बारे में बताया है। अगर आपने एपिसोड नंबर वन और टू नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन चेक करें, उसमें मैंने प्लेलिस्ट का लिंक दे दिया है, वहां से आप पुराने एपिसोड देख सकते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना, सबके साथ शेयर कर देना। चैनल पे अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिल जाए। मैं मिलता हूं आपसे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you so much and good bye.